तो दोस्तों आज हम एक educational video बनाना सीखेंगे, ठीक है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको हर वीडियो की तरह इस वीडियो में भी पहले डेमो दिखा देता हूं और उसके बाद अगर आपको पसंद आए कि हाँ मुझे इस तरह का वीडियो बनाना सीखना है तो दोस्तों आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और सीखिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं हमने जो है एक PowerPoint की स्लाइड बना के रखा है, इसे मैं ओपन कर लेता हूँ। तो दोस्तों हमने जो है कुछ इस तरह का जो है स्लाइड बनाया है। दोस्तों वैसे तो हमने अपने चैनल पे बहुत तरीके के GK Video बनाना सिखाया है, बट दोस्तों ये जो है थोड़ा सा अलग है, ठीक है। चलिए मैं इसे प्ले करता हूँ। तो दोस्तों प्ले करने के लिए स्लाइड शो पे क्लिक कीजिए, उसके बाद फ्रॉम बिगिनिंग यानी स्टार्टिंग से इसे स्टार्ट कीजिए। तो दोस्तों ये खास इसलिए है क्योंकि इसमें ये देखिए, इसमें जो बैकग्राउंड में एक वीडियो चल रहा होता है जो कि इसकी खूबसूरती को बहुत ही खास बनाता है, है ना। अब अगर मैं एंटर प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है कि टेक्स्ट भी जो है एनिमेट हो रहे हैं, है ना। और उसके बाद अगर इसके ऑप्शन की बात करें तो वो भी एनिमेट होते हैं, ए बी और ऑप्शन सी और डी, इस तरह से आता है। अब इसका आंसर सही कौन सा है, जैसे मैं एंटर प्रेस करूंगा ये इसका सही आंसर है यहाँ पे बता देता है। चलिए एक स्लाइड में और प्ले करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों इस तरह का वीडियो जो है आप बना करके आप अपने YouTube channel पे अगर अपलोड करते हैं तो I hope कि आपके सब्सक्राइबर या आपके व्यूअर को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन आ गया और ये ऑप्शन ए आ गया, ऑप्शन बी आ गया और यहाँ इस तरह से ऑप्शन सी और डी आ जाता है। और जैसे मैं फिर नेक्स्ट क्लिक करूँगा, ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पे देखिए जो है इसका जो भी सही आंसर है वो आ गया है, ठीक है। तो ये हमने कैसे किया है ये सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट बताऊंगा। तो दोस्तों आप इस वीडियो पे लास्ट तक बने रहिए, देखते रहिए और सीखते रहिए। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, मेरा नाम है राजीव और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel edtech Mitra. तो दोस्तों आपको याद होगा कि मैंने पिछले वीडियो में आपको जो है इस तरह का जीके जीएस वाली वीडियो बनाना सिखाया था, लेकिन दोस्तों इसके बैकग्राउंड में हमने जो है एक इमेज यूज किया था, ठीक है। बट इस वीडियो में मैं इसके बैकग्राउंड में वीडियो यूज करने वाला हूँ। वो हम कैसे करेंगे, बहुत ही आसान है। तो दोस्तों इसके लिए आपको जो है क्या करना है, यहाँ पे एक आपको टैब दिख रहा है व्यू टैब, आप इस पर क्लिक करें। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको दिख रहा है स्लाइड मास्टर, आप इस पर क्लिक कर लेंगे।
उसके बाद दोस्तों अगर आप इस टाइमर को रखना चाहें तो रख सकते हैं, अदरवाइज आप चाहें तो इसे डिलीट कर सकते हैं। इतना करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, इसमें आपको एक वीडियो इंसर्ट करा लेना है। लेकिन दोस्तों आपके पास वीडियो इंसर्ट कराने के लिए वीडियो भी तो होने चाहिए, वो एक ऐसा वीडियो होना चाहिए जो कॉपीराइट फ्री हो। दोस्तों वीडियो कैसे मिलेगा? तो दोस्तों वीडियो आप इंटरनेट से डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप पहले गूगल क्रोम को ओपन कर लीजिए। गूगल क्रोम ओपन होने के बाद दोस्तों आप टाइप कर लीजिए पिक्साबे डॉट कॉम, पिक्साबे, ठीक है, और एंटर कर दीजिए। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे एक वेबसाइट आपको नजर आ रहा है पिक्साबे डॉट कॉम, आप इस पर क्लिक कर लीजिए। और दोस्तों यहाँ पे इमेज है, हम लोग यहाँ से वीडियो सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे लिख लेंगे बैकग्राउंड, एंटर कर दीजिए। और यहाँ पे देखिए दोस्तों बहुत सारे बैकग्राउंड आपको यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। तो आप जो पसंद करते हैं आप उसे आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। डाउनलोड करना भी बहुत ही आसान है दोस्तों। अगर आपको मान लिया जाए कि ये वाला डाउनलोड करना है तो आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो है बिल्कुल लाइसेंस फ्री है, ठीक है, बिल्कुल कॉमर्शियल यूज है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है फ्री डाउनलोड, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे ये रेजोल्यूशन सेलेक्ट है twelve eighty into seven twenty resolution आप सेलेक्ट करेंगे और डाउनलोड पे क्लिक करके आप इसे डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है। चलिए आते हैं हम लोग PowerPoint की स्लाइड में। तो मेरा ऑलरेडी डाउनलोड है इसलिए मैंने उसे डाउनलोड नहीं किया, ठीक है। चलिए मैं इंसर्ट पे क्लिक करता हूँ और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है वीडियो का, आप यहाँ पे क्लिक करें। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको शो हो रहा है वीडियो ऑन माई पीसी, आप इस पर क्लिक करें। उसके बाद दोस्तों आपने जहाँ भी वीडियो डाउनलोड करके रखा है उस फोल्डर में आएंगे और जो भी आप वीडियो यूज करना चाहते हैं वो वीडियो आप सेलेक्ट कीजिए और इंसर्ट पे क्लिक करा लीजिए। देखिए इस तरह से आ गया। अब इसे आप जितना भी रखना चाहें, जिस साइज में रखना चाहें आप रख सकते हैं। चलिए मैं इतना रख लेता हूँ कुछ इस तरह से, और इधर भी मैं इसे बढ़ा लेता हूँ कुछ इस तरह से, इधर भी मैं बढ़ा लेता हूँ कुछ इतना इस तरह से, और इधर भी मैं थोड़ा सा बढ़ा लेता हूँ कुछ इस तरह से, ठीक है। इसको आप रिसाइज कर लेंगे। रिसाइज करने के बाद दोस्तों अगर आप इसमें बॉर्डर लगाना चाहें तो वो भी आप लगा सकते हैं। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है वीडियो बॉर्डर, आप इस पर क्लिक करें, जो भी कलर देना चाहें आप दे सकते हैं और इसकी विड्थ आप जितना रखना चाहें आप रख सकते हैं, ठीक है। ये रखने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख रहा है प्लेबैक का। तो दोस्तों जब आप प्लेबैक टैब पे क्लिक करते हैं तो आपको ये सारे ऑप्शन शो होते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन है लूप अनटिल स्टॉपेड, आप इसे चेक टिक करें और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप इसे ऑटोमेटिकली सेलेक्ट करें, ठीक है। इतना करने के बाद दोस्तों आप वापस स्लाइड मास्टर में आ जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों ये जो वीडियो है आप इस पर क्लिक करें, उसके बाद राइट क्लिक करें, ठीक है। इस वीडियो के ऊपर राइट क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा सेंड टू बैक, आप इस पर क्लिक करें, यानी कि ये दोस्तों आपके जो भी यहाँ पे टेक्स्ट है उसके ये पीछे चला जाता है इस तरह से, ठीक है। चलिए इतना होने के बाद दोस्तों अब आपको थोड़ा सा और करना है। एनिमेशन टैब पे क्लिक कीजिए और एनिमेशन पेन पे क्लिक कीजिए, ठीक है। चलिए अब दोस्तों ये जो आप देख रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे देखिए जैसे हम वीडियो पे क्लिक करते हैं ये सेलेक्ट हो जाता है और ये सेलेक्ट हो जाता है। दोस्तों आपको क्या करना है, ये जो एनिमेशन है आप इसे माउस से पकड़ के सबसे ऊपर रख देंगे, ठीक है, इस तरह से। और यहाँ पे आफ्टर प्रीवियस है तो दोस्तों हम लोग इसमें विथ प्रीवियस सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। और ये जो है दोस्तों ट्रिगर यहाँ पे एनिमेशन आ गया है तो आप इस पर क्लिक करें, यानी क्लिक करके आप इसे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद इसमें एक अपेयर एनिमेशन दे देंगे और इसमें भी दोस्तों आप रख देंगे विथ प्रीवियस, ठीक है। चलिए उसके बाद दोस्तों ये जो आपका फर्स्ट, ठीक है, ये वाला जो एनिमेशन है इसका, ये जो आपका सवाल है इसका जो एनिमेशन है, ठीक है, इसे दोस्तों आप रख लीजिए ऑन क्लिक, यानी जब आप एंटर प्रेस करेंगे या स्पेस की प्रेस करेंगे तो यहाँ पे जो है सवाल लिखाना शुरू हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों ये जो इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है, यानी इसका जो ये ग्रीन वाला एनिमेशन है आप इस पर क्लिक करें और इसको भी दोस्तों आप ऑन क्लिक ही रख लीजिए, ठीक है। बस इतना ही आपको करना है और कुछ नहीं करना है। और आपको व्यू पे क्लिक करना है और फिर आपको नॉर्मल कर देना है। तो इस तरह से आपके जो है ये वीडियो जो है सभी स्लाइड में अप्लाई हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब हम इसे जो है तो इसे क्लोज कर देते हैं एनिमेशन को। उसके बाद दोस्तों हम लोग जो है स्लाइड शो पे क्लिक करके इसे प्ले करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों हमारा यहाँ पे जो है ये बन चुका है। और जैसे मैं स्पेस की प्रेस करता हूँ तो इस तरह से ये जो है हमारा क्वेश्चन स्क्रीन पे शो होना स्टार्ट हो गया है। तो देख पा रहे हैं दोस्तों ये जो इसके बैकग्राउंड में जो वीडियो है वो भी चल रहा है और इस पे ये सवाल भी चल रहे हैं और इसके ऑप्शन वगैरह भी चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ मिसिंग हो गया है, चलिए मैं नेक्स्ट स्लाइड में आपको दिखा देता हूँ कुछ इस तरह से, ठीक है। जैसे आप एक स्पेस की प्रेस करेंगे तो जो है इस तरह से आपके सवाल यहाँ पे आना शुरू हो जाता है, ठीक है। यहाँ पे सवाल आ गया, तो यहाँ पे थोड़ा सा वेट करेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन भी आना शुरू हो गया है।
देखिए इस तरह से ऑप्शन भी आ गए और जैसे आप स्पेस की प्रेस करेंगे तो इसका जो सही आंसर है वो यहाँ पे आ गया है और बैकग्राउंड में वीडियो जो चल रहा है वो अपने एक अलग ही लुक दे रहा है। तो इस तरह से दोस्तों आप जो है बहुत ही आसानी से बहुत ही खूबसूरत सा अट्रैक्टिव जीके जीएस वाली वीडियो अपने YouTube channel के लिए बना सकते हैं। I hope दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर दोस्तों ये वीडियो पसंद आया है तो आप इस वीडियो को लाइक कर हमें मोटिवेट करें। तो दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट tutorial में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम। लेकिन दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं। धन्यवाद।